पूरे दिन एनर्जी से भरपूर रहकर ही हम कुछ काम कर सकते हैं। तो आज मैं आपके लिए हेल्दी वाली रेसिपी लेकर आई, जो बनाना तो काफ़ी ज़्यादा आसान है और खाने में काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस और अच्छी लगती है। और ये हमारे शरीर को पूरे दिन एनर्जेटिक रखेगी और पूरी तरीके से हम इसको हेल्दी तरीके से बनाएँगे। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया एक स्वीट कॉर्न। तो इस तरीके से हमें स्वीट कॉर्न के जो हैं दाने हमें निकाल देने हैं, क्योंकि ये ताज़ा स्वीट कॉर्न है तो इसको पहले अच्छे से धो लीजिएगा और उसके बाद इस तरीके से आप इसको निकाल दीजिए। ध्यान रखिएगा कीड़े वगैरह ना हो, इस बात का भी आप ध्यान रखिए, एकदम से फ्रेश लीजिएगा। तो इस तरीके से हमें इसके दाने जो हैं बड़ी आसानी से छूट जाते हैं, तो हमें इस तरीके से एक एक करते हुए सारे दानों को जो है छोड़ लेना है। तो आप देख सकते हैं एक बाउल के अंदर हमने सारे दाने को छुड़ा लिया है और अभी यहाँ पर हमने एक प्रेशर कुकर लिया है, तो इसको जो है हमें बॉईल करना है। तो इस तरीके से हमें इसके अंदर पहले तो थोड़ा सा नमक डाल देना है। नमक डालने से इसके अंदर जो नमक का टेस्ट है वो इसके अंदर जाएगा, तो ये जो आज की रेसिपी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं पानी। तो पानी जितनी अच्छे से ये बॉईल हो जाए उतना हमें पानी इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको जो है गैस पर चढ़ाकर पाँच सीटी तक आने तक हमें इसको कुक करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पाँच सीटी आने तक हमने इसको अच्छे से कुक कर लिया है और ये अच्छे से बॉईल हो चुकी हैं। और ये आप देख सकते हैं अभी हम इसको एक स्ट्रेनर में निकाल कर अलग कर लेंगे दानों को और पानी जो है आप फेंक दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं देखिए अच्छे से बॉईल भी हो चुके हैं ये और अभी इसको हम निकाल देते हैं एक दूसरे बर्तन में। तो आप देख सकते हैं एक बड़ा बाउल ले लिया है मैंने यहाँ पर और स्वीट कॉर्न के जो दाने हैं वो इसके अंदर हमने डाल दिए। साथ में हमें यहाँ पर बारीक कटा हुआ खीरा डाल देना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक आधा खीरा लिया था, उसको मैंने काट कर छोटे-छोटे टुकड़ों में ले लिया है। साथ में ही गाजर ले लिया है, तो आधा गाजर मैंने यहाँ पर लिया था और इस तरीके से उसको भी हमने काट लिया है। एक बारीक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, उसको भी हमने यहाँ पर काट कर बारीक बारीक उसको ले लिया है और इसके अंदर हमने मिक्स कर दिया है। साथ में ही टमाटर ले लिया है, तो टमाटर को भी बारीक चॉप कर लेना है। सारी सब्जियाँ जो भी आप इसके अंदर डालें उसको आप बारीक कीजिएगा और अच्छे से इसको मिलाइए। तो इस तरीके से आप देखिए अच्छे से इसको मिक्स करना है पहले तो, उसके बाद हम इसके अंदर कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। लाल मिर्च थोड़ा तीखा है मेरा तो मैंने यहाँ पर कम ही इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा काला नमक और स्वाद के अनुसार जो नॉर्मल नमक आता है वो वाला पहले भी डाला हुआ है नमक स्वीट कॉर्न के अंदर, इसीलिए अपने हिसाब से ही डालिएगा। थोड़ा सा चाट मसाला इसके अंदर मैंने ऐड कर लिया है। अब यहाँ पर कटा हुआ पनीर इसके अंदर डाल देते हैं। पनीर फ्रेश लीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिए। इस तरीके से हमें जो है अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और आप देख सकते हैं ये देखिए सारी सब्जियाँ जो है अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसके मुझे यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा और ऐड कर रही हूँ यहाँ पर दोस्तों। और साथ में हम यहाँ पर डालेंगे नींबू का रस। तो मैंने एक नींबू को अच्छे से निचोड़ कर उसका रस निकाल कर ले लिया है और वो भी इसके अंदर ऐड कर लिया है। तो अच्छे से इसको मिला लेना है। नींबू का रस काफ़ी ज़्यादा इसको इसकी बिल्कुल भी नहीं करें क्योंकि उससे ही टेस्ट ज़्यादा आता है।
तो अच्छे से आप इसको मिक्स कर दीजिएगा। थोड़ी सी इसके अंदर नमकीन डाल देंगे और नमकीन यहाँ पर पूरी नहीं डालनी है, थोड़ी सी ही डालनी है इसको अच्छे से मिक्स करने के लिए। इससे थोड़ा सा मिक्स हो जाएगा तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, देखिए स्वीट कॉर्न की चाट बनकर तैयार हो चुकी है और ये बहुत ही हेल्दी है दोस्तों। जब भी आप इसको बनाएंगे तो आप अपने बच्चों को ज़रूर खिलाइएगा क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी होती है। बॉयल जो भुट्टा होता है वो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो अब हम इसको थोड़ा सा एक प्लेट में निकाल कर सर्व करते हैं। ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। और अब इसके ऊपर बारीक वाली सेव या मीडियम साइज़ की जो सेव होती है वो आप इसके ऊपर जो है डाल दीजिए। इस तरीके से ज़्यादा तीखी वाली सेव का इस्तेमाल ना करें। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं स्वीट कॉर्न की चाट हमारी जो है तैयार हो चुकी है। उम्मीद है आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। और इसी तरीके की नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मेरा चैनल नया है तो मुझे आपकी हेल्प की बहुत ज़रूरत भी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम।